जय श्री हरि नारायण। देवउठनी एकादशी से पंच तीर्थ महास्नान भी शुरू हो जाता है, जो कार्तिक पूर्णिमा तक चलेगा। यह उन लोगों के लिए बेहद खास है जो पूरे महीने कार्तिक में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं। देवउठनी एकादशी व्रत करने से और विधि विधान से पूजा करने से 1000 अश्वमेघ और 100 सूर्य यज्ञों का फल प्राप्त होता है। अब मैं आपको ekadashi की कथा सुनाता हूँ। एक राजा था, उसके राज्य में प्रजा बहुत सुखी थी। ekadashi को कोई भी ना तो अन्न खरीदता था और ना ही बेचता था। सभी फलाहार कर कर रहते थे। एक बार भगवान ने सोचा कि राजा की परीक्षा लेनी चाहिए। भगवान ने एक सुंदर स्त्री का रूप धारण किया और मार्ग में बैठ गए। तभी राजा उधर से निकला और सुंदरी को देखकर चकित रह गया। उसने पूछा, हे सुंदरी, तुम कौन हो और इस तरह यहाँ क्यों बैठी हो? तब सुंदर स्त्री बने भगवान बोले कि मैं निराश्रिता हूँ, नगर में मेरा कोई भी जान पहचान का नहीं है, किससे सहायता मांगूं? राजा उसके रूप पर मोहित हो गया था। वह बोला, तुम मेरे महल में चलकर मेरी रानी बनकर रहो। सुंदरी बोली, मैं तुम्हारी बात मानूंगी, पर तुम्हें राज्य का अधिकार मुझे सौंपना होगा। राज्य पर मेरा पूर्ण अधिकार होगा। मैं जो भी बनाऊंगी तुम्हें खाना होगा। राजा उसके रूप पर इतना मोहित था कि उसने सभी शर्तें स्वीकार कर ली। अगले दिन ekadashi थी। रानी ने आदेश दिया कि बाजार में अन्य दिनों की तरह अन्न बेचा जाए। उसने घर में मांस मछली आदि पकवाए तथा परोस कर राजा से खाने के लिए कहा। यह देखकर राजा बोला, रानी, आज ekadashi है, मैं तो केवल फलाहार ही करता हूँ। तब रानी ने शर्त याद दिलाई और बोली, या तो खाना खाओ, नहीं तो मैं बड़े राजकुमार का सिर काट दूंगी। राजा ने अपनी स्थिति बड़ी रानी से कही तो बड़ी रानी बोली, महाराज, धर्म ना छोड़ें, बड़े राजकुमार का सिर दे दें, पुत्र तो फिर भी मिल जाएगा पर धर्म नहीं मिलेगा। इस दौरान बड़ा राजकुमार खेलकर आया। माँ की आंखों में आंसू देखकर वह रोने का कारण पूछने लगा तो माँ ने उसे सारी वास्तुस्थिति बता दी। तब वह बोला, मैं सिर देने के लिए तैयार हूँ, पिताजी की धर्म रक्षा के लिए।
राजा दुखी मन से राजकुमार का सिर देने को तैयार हुआ तो रानी के रूप में भगवान विष्णु ने प्रकट होकर असली बात बताई। राजन, तुम इस कठिन परीक्षा में पास हुए। भगवान ने प्रसन्न होकर मन से राजा को वर मांगने के लिए कहा। राजा बोला, आपका दिया सब कुछ है, हमारा उद्धार करें। उसी समय वहाँ एक विमान उतरा। राजा ने अपना संपूर्ण राज्य अपने पुत्र को सौंप दिया और विमान में बैठकर बैकुंठ धाम को चला गया। इस कथा को जो भी सच्चे हृदय से पढ़े एवं सुनेगा उसके सारे मनोरथ पूर्ण होंगे। तो चलिए अब मैं आपको pujavidhi समझाता हूँ। देवउठनी एकादशी के दिन सूर्य उदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। उसके बाद भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लें। घर की साफ सफाई के बाद आंगन में भगवान विष्णु के चरणों की आकृति बनाएं। उसके बाद जमीन पर गेरुए या खड़िया मिट्टी से उसके बाद जमीन पर गेरुए या खड़िया मिट्टी से देवी का चित्र बनाएं। चित्र के सूखने पर उस पर कुछ फल, मूली, गन्ने, सिंघाड़े तथा कुछ मीठा या पताशे रखकर उसे किसी परात अथवा बड़ी सी थाली से ढक दें। रात के समय अपने पूजा स्थल और घर के बाहर दीपक जलाएं और घर के सभी सदस्य भगवान विष्णु तथा सभी देवी देवताओं का पूजन करें। फिर परात बजाकर देव उठाने का गीत गाएं। अब आपको एक देव उठाने के गीत की कुछ पंक्तियां गाकर सुनाता हूँ। उठ नारायण बैठ नारायण, चल चने के खेत में नारायण, मैं बोऊं तू सींच नारायण, मैं काटूं तू उगा नारायण, मैं पीसूं छान नारायण, मैं बोऊं तू खा नारायण। ढकी हुई परात को चम्मच से पीटते हुए इस गीत को गाएं। इस प्रकार करने से भगवान विष्णु आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें।